इसलाम अलाइकूम, मैं अपी जा रही हूँ, हस्पिटल चान्डा के गौवर्मेंट हस्पिटल जा रही हूँ, आज में आका टूर करवाँगी, क्योंकि मेरी तपीद कुछ सही नहीं थी, जब से मैंने वैक्सिल लगवाई है, तो मेरे हातों में दरत और जिसम के कुछिसों में दरत है, जो दो महीं नहीं हो गया, अपी तो खत्म नुवा में चेक अप के लिए जा रही हूँ, तो साथ अपना चेक अप टी कराऊंगी, आप तो को गौवर्मेंट हस्पिटल का टूर की करवाँगी, इस वक में इस पारा से जहां बहुत सारे बेरियल लगे में हैं, युज वाइरिस के बाद से बहुत सुप्ती कर दी है, इस तरह से अंचनि होने देते, बड़ा सा ये कोड लगावाए, जिसको इसकें करके अंदर जाना है, इस सारे बेरियल लगाए हैं, पिछले गेट पे मैंने कोड इसके इनके आप यहां पे बैठी हुई है हॉस्पिटल पहुच गई हुँ मैं यह गॉर्मेट का हॉस्पिटल है मैं इसका ओवराल व्यू दिखाती हूं गॉर्मेट के हुस्पिटल में यह है कि फीज बहुत कम होती है मतलब 13, 15, 20 और 30 RMB तक होती है और जब हम हस्पिटाल आते हैं तो यह क्वाहॉ करने बोलते हैं क्वाहॉ का मतलब है कि नंबर लेना नंबर लेने के लिए लाइन बनानी पड़ती है हम फॉर्मनर है तो हम पास्पोर्ट के जरीए अपना नंबर लेते हैं और जो चाइनीज है वह उनलाइन भी ले सकते हैं अपने NIC के जरीए लेकिन फॉर्मनर जो है NIC के जरीए नंबर नहीं ले सकते हैं उनको हस्पिटाल आने के बाद पास्पोर्ट दे के ही अपना कुआ हाओ करवाना पड़ता है नंबर लेना पड़ता है यह गेट है जिससे मैं इंटर हुई थ इस डेक्स से ले सकते हैं यह लड़किया मुझूद होती है केश लेना हो तो भी यहां से चेंज करवा सकते हैं इस तरफ यह कंप्यूटर लगे रहे हैं इन कंप्यूटर से जो है चाइनिज अपने NIC के जरीए खुआ हो कर सकते हैं मिन्स नंबर ले सकते हैं लेकिन हम लोग नहीं ले सकते हैं और यह साथ में बोर्ड है जिसके अपर जो आज डॉक्टर ओन ड्यूटी हैं उन सबके नाम उनकी फील्ड और उनसे रिलेटिड जो भी एक्सपीरियंस हैं उनकी पिचर्स के साथ हैं आपको कौन सा डॉक्टर चाहिए यह देखें हर एक की पुरी डिटेल आ रही है जैसे यह में दिखाती हूं यह अपर इसका नाम आ रहा है इसकी एक्सपीरियंस और इसके बारे में इसकी कौलिफिकेशन वगएरा थोड़ा सा मजीद आगे आए तो यह केस काउंटर है है जब दक्र मेडिशन देते हैं तो यहां पर प्रमिट करनी पड़ती है नाइन बना यह बने वह है कर और यह पूरी विंडोस प्रमिट के लिए फिर इस साइड여 जा तो यह फार्मेसी है ही यह वेस्ट ओड मैडीसन की फार्व मैसी मैपिश करने के लिए काॉंटर पर आके पिर यहां पे जो स्लिप मिलें की परैमिट juicy वह दे कै settlement ले सकते हैं और यह जो है यह चाइनिस मैडीसन की सामर अगर चाहनिर्व मैडीशन तो विस वाले काउंटर से ले सकते हैं और मेरे पीछल नजर आ रही है यह सारी चेयर वेटिंग के लिए झाल गादे तो हरके चेर छोड़के बैठा वाई कोई साथ भी बैठा लेकिन अलाव नहीं है कि लाइन में लग तो नंबर लेने के लिए सब्सक्राइब करेंगे यह विंडो के ओपर जो पर स्क्रीन चलिए आज जो जो डाक्टर अवेलेबल है कौन-कौन से स्पेशलिस्ट है और कौन से नॉर्मल है उन सब की डिटेल आ रही है और यह लंबी सी लाइन बनी हुए कि वैसे थैना में सब जेगा वीचै चलता है। वीचैट से परमिट होती है लेकिन ये गौश्म्रऑन्स पर्सपेटल में जब हमाने पढ़ती है ना Candice से जाहिए लेते हूभ एगर कि बंटि कि पेक चाहिए निलेते हैं किसी चाहिए दो खैस सब्सक्राइब करते हैं अब मुझे सेकंड फ्लोर पर जा रही हूं जहां मुझे चेक अप कराना है वरूम सेकंड फ्लोर पर कोई मरी सीरियस कंडिशन में तो यह इसको गेट से विल्चेर प्रोवाइड कर देते हैं चलें अपर चलते हैं अब यहां पर लोगों ने बेरियर लगाए वाए ताके कोई नेसेसरी इंसान अंदर एंटर ना हो अब सिलिब देखके यह अंदर छोड़ेगी अब उपर आ गई है उपर वाले फ्लोर के उपर है डिफरेंट डाक्टर्स के रूम है मेरा जो रूम नंबर है तू वन नाइन है तो मैं अब वहां पर यह जो कोड बना वाई यह सकैन करूंगी फिर डाक्टर की कंपीटर में रिकाड आ जाएगा फिर बाहरी आने पर खु रूम है तो इस तरह हर रूम के नंबर के बाहर और उसका डाक्टर की डिटेल होती है उसके पिक्चर होती है उसके बारे में लिखावा होता है मेरा यह वाला है अब मैं इसको यह स्कैन करते हूं मेरा थर्टीवन नंबर है नाम का शोटकट आ रहा है मैं रूम में आ गई है अपने चेक अप के लिए डाक्टर को अपना चेक अप कराऊंगी देख तो क्या बुलता है क्या वजाय पे इनकी यह डॉक्टर है जिसने आज मेरा चेक अप करना है चेक अप करा लिया है मैंने डॉक्टर को अब डॉक्टर करा है कि में भी वैक्सिन की वज़ा से पेन हो रहा हूं कुछ लोग होता है क्योंकि मुझे भी जो दरत का प्रब्लम शुरू हुआ था उससे पहले तो मुझे नहीं हुआ और वैक्सिन के बाद तक दो माईने हो ग है चेक अप चार्जिस कम होता है लेकिन वहाद में टेस्ट हो गएरा और जो दोगायां लेते हैं उस पर फिर जादा पैसे लगते हैं अब यहां प्रेमिट करके फिर उपर जाके अपना टेस्ट करवाओंगी मैं और यहां पर यह है कि इन्शूरस तो हमारा होता है सब ही बहुत जादा पालिसीज है इस तरह जिस तरह से थोड़ी बहुत बिमार होते हैं ना तीन-चार सो खरच हो गए पात सो खरच हो गए तो उसका कोई इन्शूरस में रिटन बेक नहीं होता है खुद से ही वह ट्रीटमेंट कराना पड़ता है हाँ अगर कोई बड़ा एकस रूम में जाना अलावनी है उसके बाद जब टेस्ट के बाद उसी डे अगर रिपोर्ट रिसीफ करनी हो तो पीछे ये कंप्यूटर स्क्रीन जे इनके अंदर से रिपोर्ट ले सकते हैं खुदी प्रिंट निकाल सकते हैं और अगर बात में आए जैसे आज मैंने टेस्ट क काफी है तो दो दिन बाद मिलेगी है परसू आउंगी मैं हॉस्पिटल की कैंटीन है अंदर चलके देखते हैं यह बंद रखे वह हैं प्लेन बंद है मकई है मकई को जादा खाते हैं यह हैं इसका मेनी है ब्रेकपास्ट का बहुत जादा चीप है मेरिक आल से अस्पाल की और गौर्मेंट की कैंटीन है तो बहुत जादा रेट कम है यह कुछ लोग यहां ब्रेकपास्ट कर रहे हैं फुल अभी नहीं क्योंकि अभी नाश्टे का टाइम नहीं है तो इसके लिए एड्मिट होना पड़ेगा उसके बाद ही बहुत सारे टेस्ट करेंगे और उसके इसके वेक्सिन की वजए से मसला नहीं है मैं भी बॉडी में कोई पहले से प्रॉब्लम चले लेकिन पहले सिंटम जाहर नहीं हुए तो यह इस पर तरीका लिखावा होता है किस तरह यूज करनी है फॉर्णर भी जो है यहां जो यहां चेक अप करा सकते हैं लेकिन अपना पासपर्ट लेके जाना पड़ेगा जब होस्पिटल जाएंगे तो कि पासपर्ट से रिजिस्ट्रेशन करते हैं फिर वो उनके कंपिटर राइस सिस्टम में रिकार्ट में आ जाता है नेक्स ताम जब भी आप विजिट करेंगे तो उनके पास आपका पुराना रिकार्ट मुझूद होगा जो भी विमारी तो से रिलेटिट सारी डिटेल होगी आज का मेरा गौर्मेंट हॉस्पिटल का विलोग कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना है और यह बताना है कि आपकी कंट्री के गौर्मेंट हॉस्पिटल और यहां के गौर्मेंट हॉस्पिटल में क शुक्रिया अदा करती हूं और जिनने नहीं किया कोई मसला नहीं है जब टाइम मिले कर लीजेगा फिर नेक्स वीडियो मुलाकात होगी